प्रोफेसर mp Singh आप सभी का स्वागत करता हूँ। साथियों, आजकल बोर्ड परीक्षाएँ शुरू हो गई हैं, जिसकी वजह से अधिकतर विद्यार्थी समय पर भोजन नहीं कर रहे हैं और समय पर नींद नहीं ले रहे हैं, जिसकी वजह से अधिकतर माता-पिता तनाव की स्थिति में हैं। यह वीडियो मैं उन विद्यार्थियों और माता-पिताओं के लिए जारी कर रहा हूँ जो इस स्थिति से गुजर रहे हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि इस वीडियो को देखने के बाद, सुनने के बाद में आप सभी का तनाव खत्म हो जाएगा और विद्यार्थी आसानी से अपनी परीक्षा में उत्तीर्ण हो पाएँगे। साथियों, पूरी साल जो विद्यार्थी पढ़ा नहीं है उसके जीवन में कुछ ना कुछ परेशानी रही है, या तो उसका लेट दाखिला हुआ था, या उसके पास आर्थिक स्थिति उसकी ठीक नहीं थी, या शारीरिक कमजोरी थी, शारीरिक अस्वस्थता थी, या माता-पिता की हारी बीमारी थी, या कोई घर में कलह कलेश था, या भाई-बहन की शादी थी, या रिश्तेदारी में कहीं पर कोई किसी प्रकार की परेशानी थी, या कोई प्राकृतिक और मानवीय आपदा का शिकार होना पड़ा था। ऐसी स्थितियों में विद्यार्थी कई बार स्कूल नहीं जा पाता है और स्कूल से उसका नाम भी कट जाता है, अटेंडेंस शॉर्ट भी हो जाती हैं और उसके गुरुजन, उसके अध्यापक लोग उसका रोल नंबर भी नहीं देते हैं और जिसकी वजह से वो तनाव में आ जाता है। रोल नंबर के लिए उसके डी और बी ओ के पास जाना पड़ता है, जिला अधिकारी के पास जाना पड़ता है, बोर्ड के पास जाना पड़ता है। तो उस प्रकार से कई स्कूलों के बच्चे, कई स्कूलों के गार्जियंस, अध्यापक इन परेशानियों का सामना करना करते हैं, जिसकी वजह से दिमाग में तनाव आ जाता है। साथियों, ये सब जीवन की बातें हैं, ये घटना दुर्घटना है, ये सभी के साथ में होती हैं, इनको आपको एक तरफ छोड़ देना चाहिए। लेकिन आपकी जो परीक्षा है उसके लिए आपको क्या करना है? मान के चलो कि आप पूरी साल पढ़ाई नहीं की आपने, आप स्कूल नहीं गए, लेकिन आपने 9 साल तो पढ़ाई की है, 9 साल तो परीक्षाएँ दी हैं, उनका ज्ञान तो आपके पास में है। जब भी आप परीक्षा भवन में जाते हैं और पेपर को पढ़ते हैं तो एक एक पेपर को पढ़ करके उन बातों को मनन करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए कि मैंने ये टॉपिक तो, क्योंकि सारे टॉपिक तो वही होते हैं जो पहले हमने पढ़े होते हैं, कुछ अलग नहीं होता है, थोड़ा सा सिलेबस बढ़ जाता है। लेकिन यदि पहली बातों को हम जब ही कर सकते हैं जब हमारा कूल माइंड हो, जब हम समय पर भोजन कर रहे हों, गहरी नींद ली हुई हो, तो हमें वहाँ पर परीक्षा काल में हमारी आँखें बंद नहीं होती है, पेट में दर्द नहीं होता है, चक्कर नहीं आते हैं और वोमिटिंग नहीं होती है, और हम आ, परीक्षा भवन में बैठ करके आसानी से पेपर पढ़ करके उसका उत्तर दे सकते हैं। विशेष बात आपको ये ध्यान रखनी चाहिए कि जो प्रश्न जितने नंबर का है, यदि एक नंबर का है तो एक अक्षर या एक लाइन में होना चाहिए, 2 नंबर का है तो 2 लाइन हो, और यदि 10 नंबर का है, 5 नंबर का है, 3 नंबर का है तो उसके आधार पर ही डिजाइन करें।
परीक्षा काल में जब आप प्रश्न को हल कर रहे होते हैं तो सुलेख का विशेष ध्यान रखें, नीले पेन से राइटिंग करें, लाल या हरे पेन का प्रयोग ना करें और जो आपके पास में कोई विशेष बात है तो कोमा इन्वर्टेड कोमाज में लिखें या उसके नीचे अंडरलाइन करें। जब आप दूसरा प्रश्न करते हैं तो एक लाइन छोड़ दें। ये इस प्रकार से यदि आप अपनी कॉपी को सजा करके चलते हैं तो जो एग्जामिनर होता है कॉपी चेक कर रहा होता है, क्योंकि उसके पास बहुत कम समय होता है और बहुत कम समय में उसे बहुत ज़्यादा कॉपी चेक करनी होती है, उसके बदले उसको पैसा मिलता है। जब आपकी बात उसकी समझ में आती चली जाती है तो वो उस पर टिक लगाता हुआ चला जाता है और नंबर देता हुआ चला जाता है, जिससे कि आप पास आसानी से हो जाते हो। लेकिन जब आप सही प्रश्न भी कर रहे होते हो और उसका उत्तर एग्जामिनर की समझ में नहीं आता है तो आपके सही किया हुआ भी गलत हो जाता है, जिसकी वजह से आप असफलता का मुँह देखते हो। जब भी साथियों आपके पास में एक या दो दिन का समय होता है परीक्षा काल के दौरान में, तो आपका बहुत आसान तरीका है पढ़ने का कि किताब पढ़ कर के तो आपको याद नहीं होगा। जो आपके मित्र हैं, जो पूरे आपके साथ रहे हैं, उनसे वार्तालाप करें कि कौन सा महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपने क्या तैयारी की है, या उनके घर जा कर के उनके साथ ग्रुप डिस्कशन से यदि बात करते हैं तो बहुत कुछ आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं। यदि आपके बहुत सम्मानित अध्यापक हैं और आपका उनके प्रति विशेष प्यार है तो उनके यहाँ भी घंटे दो घंटे जा कर के उनसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी हासिल कर सकते हैं। या आपके पास पड़ोस में कोई आपके बड़े भाई और बहन हैं जिन्होंने दसवीं और बारहवीं परीक्षा को पास कर लिया है, उनके पास जाकर के भी उनसे आप सलाह मशवरा कर सकते हैं, उनसे भी ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। आपकी माता जी या चाचा जी या पिताजी जो आपके रिश्तेदार हैं, यदि वो आपके आसपास में रहते हैं और कहीं प्राइवेट स्कूल या सरकारी स्कूल में पढ़ाते हैं तो उनके अनुभव का भी आप फ़ायदा ले सकते हैं। ये पास होने के लिए बहुत बेहद ज़रूरी है। ज़्यादा आप कर सकते हैं कि पिछली साल के जो प्रश्न पत्र थे या जो तिमाही, छमाही और नौमाही के अंदर जो आपकी परीक्षा हुई है या मंथली टेस्ट हुए हैं, उनकी कॉपी आप अपने मित्रों से ले सकते हैं और उसका अध्ययन कर सकते हैं। साथियों, पास होना बहुत मुश्किल नहीं है, पास होना बहुत आसान है। पास होने के लिए सिर्फ ये है कि आप अपनी दिनचर्या को ख़राब ना करें। आप मेडिटेशन सुबह समय पर उठें, अपनी दिनचर्या को ठीक रखें, अपने जो खाने के गुणवत्तापूर्ण भोजन करें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, समय पर आप नींद लें, योग और व्यायाम करें और मेडिटेशन पर बैठ जाएं, आंख बंद करके मनन और चिंतन करें, पिछले पेपरों के बारे में सोचें और जो गुरुजी ने बताई टिप्स हैं उन टिप्सों पर आप आगे अपना चलने की कोशिश करें। साथियों, मैनेजमेंट बहुत कुछ होती है, आपकी प्रबंधन व्यवस्था कैसी है कि आप निराशावादी लोगों के साथ में रह रहे हैं, आप नेगेटिव बात कर रहे हैं, मैं स्कूल नहीं गया था, मैं पास कैसे हो सकता हूँ, मैं परीक्षा कैसे दे सकता हूँ, अपनी माताजी से भी यही कह रहे हैं, अपने पिताजी से भी यही कह रहे हैं, अपने भाई बहनों से भी यही कह रहे हैं। यदि ऐसी निराशापूर्ण बातें आपके दिमाग में होंगी तो परीक्षा में जो आपको आता होगा वह भी भूल जाओगे। लेकिन यदि आपने सोचा कि कोई बात नहीं, मैं भले ही मेरे सामने स्थिति परिस्थिति रही, मेरी माँ बीमार थी, वो सेवा मुझे करनी थी और मैंने अपनी माँ को ठीक कर लिया, परीक्षा तो मैं एक दिन में पढ़ लूँगा, पूरी जो किताब है उसको गो थ्रू हो जाए, उसे समझने की कोशिश करें, जो समझ में नहीं आए। हर घर में कोई ना कोई बड़ा भाई बहन होता है, या आप किराए पर रहते हैं, मकान मालिक है, या और भी उस मकान में अनेकों लोग रहते हैं। जब आपने किसी से काम निकालना होता है, किसी की इज्जत करनी सीखिए और उनसे सलाह कहानी के माध्यम से जो भी आप पढ़ेंगे वो बहुत अच्छे तरीके से सीख जाएँगे। मैं भी आपके साथ में हूँ, यदि कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप मुझे nine eight one zero five double six double five three पर संपर्क कर सकते हैं। मैं भी आपका मार्गदर्शन कर सकता हूँ और आपके उज्जवल भविष्य के लिए मुझे उम्मीद है कि मैं अपने जैसे व्यक्तियों की तलाश कर रहा हूँ, ताकि क्योंकि मैंने बहुत गरीबी में पढ़ाई की थी और मुझे चवालीस साल का अनुभव है, मैंने लाखों विद्यार्थियों को पढ़ाया है, लाखों विद्यार्थियों की परीक्षा ली है, लाखों विद्यार्थियों की मैंने कॉपियों को चेक किया है, मैं एग्जामिनेशन कंट्रोलर भी रहा हूँ, पेपर सेटर भी रहा हूँ, तो इसलिए मैं अपने अनुभव को आपके पास तक पहुँचा रहा हूँ। मैंने ऐसे भी विद्यार्थियों को देखा है जो पूरी साल मेहनत करते हैं, जो एक दिन भी स्कूल से नहीं रुकते हैं, चाहे भले ही बीमार हों, और हर परीक्षा में सौ में से सौ अंक लेकर के आते हैं। लेकिन ऐसी परीक्षाओं के समय में कई बार वो जब इस विद्यालय में बैठे होते हैं, परीक्षा दे रहे होते हैं, तो उनकी चक्कर आ जाते हैं, पेट में दर्द हो जाता है और डिप्रेशन में आ जाते हैं, पेपर नहीं कर पाते हैं, पेपर और वो परीक्षा में फेल हो जाते हैं। लेकिन कई ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो हमेशा दीवार के पीछे पड़े होते हैं और खेल कूद में जिनकी रुचि होती है, मस्त रहते हैं और पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं। लेकिन जब परीक्षा भवन में बैठे होते हैं तो कई बार वो इधर से देख करके उधर से देख करके या कई बार मतलब जो दिमाग में आता है उसी को लिख करके चले आते हैं और वो पास हो जाते हैं। लेकिन साथियों, मैं कहता हूँ कि कभी भी हमें परीक्षा काल में गलत तरीकों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, नकल को अपने पास नहीं आने देना चाहिए, क्योंकि नकल हमेशा फेल कराती है, नकल हमेशा आपके समय को बर्बाद करती है। आप परीक्षा भवन में समय से पहले पहुँचें, परीक्षा संबंधी जितनी भी आपके हॉल टिकट वगैरह है या पेन है, ऐसा ना हो कि आप लिख रहे थे पेन खाली हो गया, स्याही ख़त्म हो गई, या आप हॉल टिकट भूलाए या आपने दस जब जा रहे हो किताब लेकर के आप रास्ते में भी पढ़ रहे हो या मोटरसाइकिल पर जा रहे हो, भाई लेकर के जा रहा है तो उस समय भी किताब लेकर के पढ़ रहे हो। इन चीज़ों से कुछ नहीं होता है। जो पढ़ना होता है उसके लिए आपके पास में दो दिन तीन दिन का जो छुट्टियों का समय है वो बहुत है, उसमें आप बहुत कुछ पढ़ सकते हो। इम्पोर्टेंट प्रश्न बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। जो पिछले साल के प्रश्न हैं यदि उनको भी आप पढ़ करके लिख करके देख लेते हो, समझ के देख लेते हो, किसी को बता देते हो, घर में चाहे भले ही आपकी अनपढ़ माँ है, अनपढ़ पिता हैं, आप उनके साथ भी यदि कहते हो कि मम्मी मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, पिताजी मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहता हूँ, तो उस तरीके से आपका अभ्यास हो जाता है, आपकी विल पावर मजबूत हो जाती है, आपको अपने ऊपर अनुभव हो जाता है कि हाँ मुझे आता है, मैंने अपनी मम्मी को सुना दिया, मैंने अपने पापा को सुना दिया है। तो साथियों ये बेहतर टिप्स हैं पास होने के लिए। कोई भी विद्यार्थी इन टिप्सों के आधार पर परीक्षा को पास कर सकता है, उत्तीर्ण कर सकता है। लेकिन जो निराशावादी लोगों के साथ में रहता है और निराशापूर्ण बातें करता है, जो इसको कुंभ का मेला समझता है, परीक्षा को हवा समझता है, परीक्षा को समझ करके उसको बुखार आ जाता है, दिमाग में टेंशन लेकर के बैठ जाता है, उसके लिए इस संसार में कहीं पर भी कुछ भी नहीं है। इन बातों के साथ मैं आपका धन्यवाद करता हूं, आपको बधाई देता हूं, आपको साधुवाद देता हूं, आपको उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। और मुझे पूरा विश्वास है कि जो लोग इस वीडियो को सुन रहे हैं, अवश्य चाहे उनके कोई विद्यार्थी है, माता है, पिता है, यदि आप उत्तीर्ण हो जाते हैं तो मुझे फ़ोन ज़रूर करें या इस पर ज़रूर लिखें कि आपके बताए हुए टिप्सों ने हमारी बहुत मदद की और आपके द्वारा बताए हुए मार्गदर्शन से हम सफल हो गए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।